instagram story में गाना कैसे लगाएं। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आप instagram का इस्तेमाल करते हैं और आप अपने instagram में जो है स्टोरी लगाने जाते हैं तो वहां पर क्या होता है कि आपको गाना लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है और आपको पता करना है कि instagram पर कोई भी हम स्टोरी लगाते हैं फ़ोटो के साथ तो आप उसमें गाना कैसे लगा सकते हैं। इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो instagram story में जो है गाना कैसे लगाते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, अपना instagram को खोल लेना है, यानी ओपन कर लेना है। जैसे ही instagram को ओपन कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अब यहाँ पर आपको ऊपर में जो है आपका स्टोरी वाला बटन दिख जाएगा, your story का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। Your story वाले बटन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो आपका जो गैलरी है फ़ोन का वो यहाँ पर ओपन हो जाता है और आप अपने फ़ोन से जो है अब उस फ़ोटो को सिलेक्ट कीजिए जो फ़ोटो आपको अपने स्टोरी में लगाना है। जैसे कि यहाँ पर मुझे ये वाला फ़ोटो लगाना है, सिंपली मैं इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद ये जो मेरा फ़ोटो है वो यहाँ पर आ गया। ठीक है, अब मैं आपको बता दूँ यहाँ पे आप song कैसे लगा सकते हैं, गाना कैसे लगा सकते हैं। तो इसके लिए आपको ऊपर में एक यहाँ पर इमोजी वाला बटन मिलेगा, आपको इस इमोजी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इमोजी वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ढेर सारा ऑप्शन मिल जाता है। आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर म्यूजिक का, तो यहाँ पर आपको इस म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। म्यूजिक वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ढेर सारा म्यूजिक आपको देखने को मिल जाता है। ब्राउज़र पे क्लिक करके आप यहाँ पर जो है इस तरीके से आप यहाँ पर अपने काफ़ी सारे सॉन्ग को ढूंढ सकते हैं। किस टाइप का सॉन्ग चाहिए, पॉप में चाहिए, मराठी में चाहिए या फिर बॉलीवुड में चाहिए, तो यहाँ पर ढेर सारा मिल जाता है। अगर आपको कोई गाना के नाम याद है तो आप यहाँ पर सर्च पे क्लिक करके अपने गाना का नाम भी सर्च कर सकते हैं। फिलहाल यहीं से मैं कोई भी एक सॉन्ग ले लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पर दिल तू जान तू, यहाँ पर ये वाला सॉन्ग है। आप यहाँ पे क्लिक करके जो है इस गाना को सुन भी सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी गाना आपको पसंद आता है आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस मिलता है। यहाँ पर जो है आप चाहते हैं कि मतलब जो आपका ऑडियो है वो सिर्फ बैकग्राउंड में ही बजे, यहाँ पर डिस्प्ले पे कहीं पर भी जो है म्यूजिक का ऑप्शन ना रहे, तो यहाँ से आप जो है ब्लॉक कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर जो है चाहिए कि किस फिल्म का सॉन्ग है या फिर आपको जो है पोस्टर वगैरह लगाना है तो इस तरीके से क्लिक करके आप सेट कर सकते हैं।
इसी के साथ नीचे में पंद्रह सेकेंड वाला ऑप्शन आता है, सिंपली इस पर क्लिक करके आप कितना सेकेंड का यहाँ पर सॉन्ग लगाना चाहते हैं, पंद्रह सेकेंड से चौदह सेकेंड तक के आप यहाँ पर लगा सकते हैं। ठीक है, एक सेकेंड तक के भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। फिर आपको डन पे क्लिक करना है। नीचे में आपको जो है ट्रिम का ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप अपने कितना म्यूजिक यहाँ पे रखना चाहते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा रखना चाहते हैं वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कलर चेंज करना है तो कलर पे क्लिक करके ऊपर में यहाँ पे आप अपने म्यूजिक का कलर चेंज कर सकते हैं। फिर आपको डन के बटन पे क्लिक करना है। इसको कुछ इस तरीके से उठा के आप कहीं पर भी एडजस्ट कर सकते हैं एंड इसके बाद आपको इसको स्टोरी लगा देना है कुछ इस तरीके से। इसी प्रकार से आप किसी भी instagram में जो है आप यहाँ पर स्टोरी के ऊपर जो है अपना गाना लगा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।